सभी दोस्तों को मेरा नमस्कार। आज मैं बनाने वाली हूँ gobi fry. बहुत ही टेस्टी बनने वाली है। तो गोभी को एकदम पतले पतले छोटे छोटे टुकड़ों में इस तरीके से काट लेना है, धो लेना है। अदरक बारीक काटेंगे, आलू बारीक काटेंगे। यहाँ पर हरी मिर्च और दो टमाटर लिए हैं, प्याज और लहसुन अदरक यहाँ पर इस तरीके से बारीक कटा होना चाहिए। कढ़ाई में हमने तेल डाला है जिससे आप देख सकते हो अच्छे से धुआँ निकल रहा है। तो सबसे पहला काम करेंगे हम आलू को फ्राई करने का। तो ये जो तेल हमने यहाँ पे लिया है, इसी तेल में हम तीन स्टेप करने वाले हैं। बस इतना ही तेल लगेगा इस सब्ज़ी को बनाने के लिए। तो तेल आप कम ज़्यादा कर सकते हो, लेकिन फिर उससे सब्ज़ी के टेक्सचर में फ़र्क पड़ जाएगा। गैस की फ्लेम को हाई रखेंगे और करीब करीब दो मिनट के लिए इसे हम आलू को फ्राई करेंगे। जब इस तरीके का हल्का कलर आ जाएगा आलू में तो हम निकाल लेंगे। आलू के टुकड़े बहुत ज़्यादा बड़े नहीं किए हैं, बहुत ज़्यादा छोटे नहीं किए हैं। और इन्हें अब हम तेल से कर लेंगे बाहर अच्छी तरीके से तेल को निकालते हुए। और अब हम इसी तेल में एकदम हॉट ऑयल में gobi fry करेंगे। तो गोभी के टुकड़ों को बहुत ज़्यादा बड़ा मत कीजिएगा, छोटा-छोटा ही रखना, तो अच्छे से फ्राई होते हैं और पकते भी आराम से हैं। और अगर ज़्यादातर लोगों की दिक्कत होती है जब वो गोभी की सब्ज़ी बनाते हैं तो उसमें जो गोभी के फूल हैं, जो गोभी है वो बिल्कुल मैश हो जाती है। और अगर वो मैश ना हो, इस चक्कर में कम पकाते हैं तो कच्ची रह जाती है। आज ऐसी कोई भी समस्या नहीं होगी। इसी इतने से ज़रा से तेल में हम आज इतनी बढ़िया एकदम हलवाई स्टाइल गोभी की सब्ज़ी बनाएंगे। तो जैसे देखो गोभी को भी हाई फ्लेम पर ही रखना है। हाई फ्लेम पर रखने से क्या होगा, गोभी में कलर जल्दी आ जाएगा और तेल कम सोखेगी। तो गोभी को फ्राई कर साइड में कर लिया है। यहाँ जीरा डाल दिया है पहले और बारीक कटा अदरक लहसुन डाल लेंगे। पहले हम अदरक और लहसुन को तेल के साथ में भूनेंगे। अगर आपको लगता है तेल कम है, मसाला ज़्यादा पकाना है, आपको ज़्यादा प्याज वगैरह ली है, आपने ज़्यादा लोगों के लिए बना रहे हो, तो उसी हिसाब से तेल की मात्रा थोड़ी सी बढ़ा देना। अब यहाँ पर देखो तेल का ज़्यादा का ये भी है कि कोई अकेले तो हमें खाना नहीं है, पूरी फैमिली के लिए बनता है, तो उस हिसाब से सोचो आप इतना तेल सब लोगों में डिवाइड होगा तो पर हेड कितना कम आएगा। तो अब यहाँ हमने प्याज भी डाल दी है और प्याज को एकदम बारीक काटा हुआ है। आप चाहो तो प्याज को पीस के भी यहाँ पे या कद्दूकस करके यूज़ कर सकते हो। मीडियम फ्लेम पे प्याज को एकदम ब्राउन होने तक पकाएंगे, कुछ इस तरीके का कलर आने तक। अब इसमें डालेंगे हम आधा चम्मच हल्दी, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच नमक। अच्छे से मिला देंगे। इसके बाद इसमें हमने डाल दी है स्लिट करी हुई तीन हरी मिर्ची फ्रेशनेस के लिए और दो टमाटर। अब हमने पहले पे जो मिर्ची यूज़ करी है वो कलर के लिए कश्मीरी लाल मिर्च कम तीखी वाली यूज़ की है, इसलिए हमने यहाँ पे हरी मिर्च डाल ली है। तो हरी मिर्च आप ज़रूर डालना, इसलिए जो पिसी मिर्च डालना वो थोड़ा सा संभल के डालना। अब इसे कवर करके पका लो हल्के से पानी के साथ, या फिर आप जैसे पकाते हो वैसे ही सूखा पका लो। भारी तले का बर्तन है तो कोई दिक्कत नहीं होगी। अब लेकिन बहुत ही अच्छे से आपने पकाना है टमाटर को, खूब अच्छे से ये गल जाएं और इस तरीके से देखो तेल रिलीज़ हो जाए, मसाला एकदम बढ़िया दिखना चाहिए, एकदम चमकता हुआ, एकदम शाइनिंग है ना मसाले में। तो यहाँ डाल रही हूँ घर का बना हुआ गरम मसाला आधी छोटी चम्मच, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बहुत ही फ्लेवरफुल है, हमारी सब्जी की जो मेन जान है वो ये मसाला ही है, घर का बना हुआ मसाला।
तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ फ्राई किए हुए आलू और गोभी डाल देंगे। तो देखो आलू और गोभी से जितना तेल रिलीज़ हुआ है निचोड़ करके नीचे आ गया है, इसलिए हमने जो है और तेल नहीं लिया था, क्योंकि ये तेल अब इसमें मिल जाएगा और हमारी सब्जी का जो टेक्सचर है वो बहुत ही अच्छा हो जाएगा। मीडियम फ्लेम पर हम मिलाएंगे मसाले के साथ में गोभी और आलू को। अब आलू और गोभी यहाँ पर फिफ्टी परसेंट टू सिक्सटी परसेंट पक चुके हैं, तो आपको इसमें बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आपकी जो गोभी है वो खिली खिली बनेगी, एकदम ना टूटेगी ना घुलेगी ना कच्ची रहेगी। और चाहो तो आप इसमें कसूरी मेथी डाल सकते हो, मैं नहीं डाल रही हूँ, इसे सिंपल ही रख रही हूँ। तो इसमें डाला है मैंने आधा गिलास पानी टोटल। तो ये सब्ज़ी जो है हमारी बहुत ज़्यादा रसेदार नहीं बनेगी, बहुत ज़्यादा एकदम सूखी भी नहीं बनेगी, एकदम बीच वाली कंसिस्टेंसी की बनेगी। लो फ्लेम पर इसे हम करीब करीब आठ मिनट पकाएंगे और तब तक हम इसे बिल्कुल भी छेड़ेंगे नहीं या खोलेंगे नहीं। तो मैंने देखो जैसे ही इसे ढका था वैसे ही रखा है लो फ्लेम पे, यानी लो मीडियम भी आप कर सकते हो, अगर सब्ज़ी ज़्यादा है तो उसी हिसाब से थोड़ा पानी डाल देना। मसाला पीस करके लिया है तो आप पानी ज़्यादा भी डाल सकते हो, ग्रेवी चाहिए तो, लेकिन ये सब्ज़ी आप जितना इसमें ग्रेवी कम रखोगे उतनी अच्छी लगेगी। धनिया पत्ता डाल देंगे और इसके बाद इसे हम हाई फ्लेम पर ज़रा देर के लिए मिक्स कर लेंगे, जिससे कि जो इसमें स्टीम बनी थी ना, जो स्टीम वाला पानी इसमें बाद में गिरा है वो जल जाए, वो सूख जाए और ये सब्जी में जो है अच्छा सा सौंधापन आ सके। चलाते वक्त थोड़ा ध्यान रखिए कि गोभी के टुकड़े कटे नहीं। तो अब देखो हम यहाँ पे गोभी को सर्व कर ले रहे हैं। जैसे जैसे ये थोड़ी ठंडी होती जाएगी इसका कलर और निखरता जाएगा और इसका टेस्ट बढ़ता जाएगा। तो हल्की ठंडी होने के बाद में पूरी पराठा, रोटी, चावल किसी के साथ आप एंजॉय करो। ये gobi fry आपके घर में बेहद पसंद आने वाली है सबको। आपको वीडियो देखकर मज़ा आया हो तो वीडियो लाइक करिए और मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी और वीडियोज़ के लिए।